गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग कक्षा बारह के भूगोल पाठ पाँच में भाग पाँच पढ़ेंगे। और इसी के पाठ के अंदर हम चौ, चौथे वीडियो में हम लोग मिश्रित कृषि और सहकारिता कृषि के बारे में पढ़ चुके हैं। आज का वीडियो हम लोग पढ़ेंगे सामूहिक कृषि। आज की वीडियो हम लोग पढ़ेंगे सामूहिक कृषि। समूह बनाकर की जाने वाली, समूह बनाकर की जाने वाली कृषि को सामूहिक कृषि कहते हैं। देखिए, समूह बनाकर जो खेती की जाती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? सामूहिक कृषि कहते हैं। इस व्यवस्था में, इस व्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर, उत्पादन के साधनों पर संपूर्ण समाज का नियंत्रण होता है। देखिए, सामूहिक जो खेती होती है इसके अंतर्गत जो उत्पादन होता है संपूर्ण साधनों पर समाज का नियंत्रण होता है। कृषि की यह प्रणाली पूर्व सोवियत संघ में, कृषि की यह प्रणाली पूर्व सोवियत संघ में प्रारंभ की गई थी। ये जो खेती की यह प्रणाली है सोवियत संघ, पूर्व सोवियत संघ में प्रारंभ की गई थी, जिसे कोल खहोज नाम दिया गया, जिसे कोल खहोज नाम दिया गया था। इसमें सभी कृषक अपने संसाधन भूमि और इसमें सभी कृषक अपने संसाधन भूमि और पशुधन मिलाकर खेती करते हैं। सभी जो खेती संसाधन और पशुधन मिलाकर खेती करते हैं। दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, जो रोज की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, जो दैनिक में पूर्ति आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक छोटा सा भूखंड अपने पास रखते थे। मनुष्य जो थे अपनी दैनिक वस्तुओं की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए एक छोटा सा भूखंड अपने पास रखते थे। अगला अब हम लोग पढ़ेंगे खनन। भूमि में, भूमि से अयस्क खोदकर निकालने की प्रक्रिया खनन कहलाती है। देखिए, भूमि की खुदाई करके जो अयस्क निकाला जाता है उसे खनन कहलाती है, खनन प्रक्रिया कहलाती है। इतिहास साक्षी है, इतिहास साक्षी है कि ताम्र युग, कांस्य युग, इतिहास साक्षी ताम्र युग, कांस्य युग तथा लौह युग में खनन का श्री गणेश हो गया था। देखिए, लौह युग में, ताम्र युग में, कांस्य युग में तथा लौह युग में खनन का श्री गणेश हो गया था। लेकिन औद्योगिक क्रांति ने खनन के स्वर्णिम विकास के द्वार खोल दिए। जब भारत में औद्योगिक क्रांति हुई, उस अरे जब औद्योगिक क्रांति हुई उसके अंतर्गत जो था खनन के स्वर्णिम विकास के द्वार खोल दिए। खनन को प्रभावित करने वाले कारक, खनन को प्रभावित करने वाले कारक, खनन कार्य, खनन कार्य को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं। खनन कार्य को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं। पहला है खनन कार्य को खनिज निक्षेपों का आकार, खनिज निक्षेपों का आकार आदि भौतिक कारक प्रभावित करते हैं, आदि भौतिक कारक प्रभावित करते हैं। दूसरा है पूंजी, उपकरण, पूंजी, उपकरण, तकनीकी ज्ञान, परिवहन, मांग और श्रम आदि, परिवहन, मांग और श्रम आदि आर्थिक कारक भी, आर्थिक कारक भी खनन कार्य पर, खनन कार्य पर प्रभाव डालते हैं। देखिए, आर्थिक से मनुष्य पूंजी, उपकरण, तकनीकी ज्ञान, परिवहन, मांग और श्रम आदि आर्थिक कारक भी खनन कार्य पर प्रभाव डालते हैं। देखिए, अगला हेडिंग है खनन की विधियाँ। अयस्क की उपस्थिति एवं अयस्क की उपस्थिति एवं प्रकृति के आधार पर खनन की निम्न दो विधियाँ विकसित की गई है। खनन की निम्न दो विधियाँ विकसित की गई है। पहला है धरातलीय खनन। यह खनन की सबसे खनन की सबसे सस्ती विधि है। यह खनन की सबसे सस्ती विधि है, जिस जिसे विवृत खनन भी कहते हैं, जिसे विवृत खनन भी कहते हैं। इस विधि से खनन करने के लिए, इस विधि से खनन करने के लिए सुरक्षा तथा उपकरणों पर कम व्यय करना पड़ता है। देखिए, जो इस विधि से खनन किया जाता है उसमें सुरक्षा या उपकरण जो होते हैं, किसी अन्य प्रकार उपकरण की आवश्यकता कम होती है और सुरक्षा तो उपकरणों का व्यय, उन पर व्यय कम करना पड़ता है। इस विधि से खनन करने पर उत्पादन शीघ्र और अधिक होता है। इस विधि से, इस विधि से खनन करने पर उत्पादन शीघ्र और अधिक होता है। अगला हेडिंग है भूमिगत या कूपकी खनन। गहराई में, गहराई में धरातल के नीचे से, धरातल के नीचे से अयस्क का खनन करने के लिए, अयस्क का खनन करने के लिए भूमिगत या कूपकी खनन विधि का प्रयोग किया जाता है। कूपकीय खनन विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि में लंबवत कुएँ खोदकर गैलरियाँ बनाकर खनन किया जाता है। देखिए, जो भूमि <clears throat> जो खनन अयस्क निकाले जाते हैं उसमें क्या होता है, लंबवत गैलर कुएँ खोदकर गैलरियाँ बनाकर खनन किया जाता है। भारत की कोयला खानों में आग लगने की दुर्घटनाएँ होती रहती है। देखिए, भारत की जो कोयला खदानें हैं उसमें आग लगने से जन धन की भी या मजदूरों की की हानि होती है, जन धन की भी हानि होती है। ऐसी अक्सर दुर्घटनाएँ होती रहती है, दुर्घटनाएँ होती रहती है। एशिया, अफ्रीका तथा एशिया, अफ्रीका तथा दक्षिण अमेरिका के अनेक देशों में, एशिया, अफ्रीका तथा दक्षिण अमेरिका के अनेक देशों में आय के साधनों का, आय के साधनों का पचास प्रतिशत भाग खनन कार्य से ही आता है या प्राप्त होता है। देखिए, इन जो एशिया के देश कई देश हैं, उन देशों में जो खनन, उनके आय का जो स्रोत है पच्चीस पचास प्रतिशत जो होता है खनन से ही प्राप्त होता है। देखिए, खनन जो है विकसित, जो विकासशील देशों में जो खनन होता है सस्ते और सुलभ श्रम के कारण महत्वपूर्ण हो गया है। जो विकासशील देश है उसमें जो खनन होता है वो सस्ते और सुलभ श्रम के कारण महत्वपूर्ण हो गया है।